जय माता दी दोस्तों, Astrology aur Vastu Gyan YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे जीवन को सरल और सुखदाई बनाने में ज्योतिष शास्त्र का हमेशा से अहम योगदान रहा है और आगे भी रहेगा। ऐसे में हमको अपनी दिन भर की दैनिक दिनचर्या को सफल बनाने के लिए हमारे दैनिक राशिफल के बारे में पता होना चाहिए। तो आइए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं meen rashi वालों का 28 और 29 फरवरी 2021 का दैनिक राशिफल कैसे रहेंगे आपके ये आने वाले दो दिन। चलिए जानते हैं। आप अपने आप को विभिन्न दिशाओं में आकर्षित अनुभव कर रहे हैं और समझ नहीं पा रहे कि क्या किया जाना चाहिए। यह परेशानी आज और ज्यादा बढ़ेगी और आपके लिए फैसला लेना और भी मुश्किल हो जाएगा। आपको सावधानी से काम लेना होगा क्योंकि आपके फैसले लेने की क्षमता भावनाओं और दूसरे कारणों से प्रभावित हो सकती है। आपको आज रिएक्शन और एलर्जी हो सकती है। अगर आपको किसी विशेष खाने से एलर्जी है तो हो सकता है कि आपने अनजाने में वही खाना खा लिया हो। त्वचा में जलन की भी आशंका है। अगर संभव हो सके तो प्रदूषित स्थानों पर जाने से बचें। शाम तक आपकी सेहत में सुधार होगा। खूब अच्छी नींद भी लें और खूब एक्सरसाइज भी करें। भविष्य में आपको कोई परेशानी न हो, इसके लिए आपको अभी से प्रयास करके स्वास्थ्यकर आदतें डालनी चाहिए। एक ऐसे रिश्ते को आगे की तरफ सिर्फ इसलिए खींचना बेकार है क्योंकि वो काफी लंबे समय से है। आप अनिश्चितता और मानसिक अस्थिरता के कारण थोड़ा उदास रह सकते हैं। अपने आप को दोषी महसूस न करें। ऐसे रिश्ते के साथ चिपकना बेकार था। आगे बढ़े, अपने मन को स्थिर और मजबूत करें। अगर आप अपने को मजबूत बना लें तो आप इस रिश्ते से बाहर आ सकते हैं। काम करते हुए आप एक विस्तृत दृष्टिकोण को अपनाते हैं। यह आपका सकारात्मक पहलू है और इस सप्ताह के अंत में आपका दृष्टिकोण मौद्रिक लाभ में बदलेगा। जोड़-तोड़ से बचें और जो भी करे ईमानदारी से करे। आपके काम की गुणवत्ता आपके काम की मात्रा के बजाय ज्यादा महत्व रखेगी। वफादारी स्वागत योग्य होगी जो किसी भी मुश्किल स्थिति से आपको बाहर निकल देगी। आपकी एकाग्रता और विवेक आपका साथ देंगे। इस चरण में आपका दिमाग व्यक्तिगत मामलों, परिवार और प्रियजनों के चारों ओर घूम रहा है। इसी कारण आप अभी अतीत या परिवार के मामलों के बारे में चर्चा करने में दिलचस्पी रखेंगे। आप किसी भी गृह कार्य के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। अभी आपको कुछ ऐसे सुझाव भी मिल सकते हैं जिनसे आपको ठेस पहुंचे, किंतु निराश ना हो। हो सकता है कि आपकी बातें भी किसी को बुरी लगें। सफलता का नुस्खा यही है कि आत्मविश्वास और कड़ी मेहनत से आगे बढ़ें। कड़ी मेहनत करना जारी रखें और जो लोग आप पर निर्भर हैं उनका ख्याल रखें। इस समय कोई नई शुरुआत या अचानक कोई अंत हो सकता है। कुछ संबंध खत्म होने के कगार पर हैं। यह संबंध रोमांटिक हो सकते हैं या किसी पार्टनरशिप में भी ब्रेकअप की संभावना है जो अभी काम नहीं कर रही है। यदि आप इस समय में किसी तरह के कोई नए कार्य का शुभारंभ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अन्यथा अपने लोग नुकसान पहुंचा सकते हैं। करियर की दृष्टि से भी स्थितियां काफी अच्छी हैं। इस अवधि में आपको मानसिक चिंता से राहत मिलेगी।
आज आप अपनी सभी परेशानियों, चिंताओं और गतिविधियों से दूर बने रहें तो आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन आपको पूरा दिन विश्राम में बिताने की जरूरत नहीं है। दिन आश्चर्यजनक रूप से शांत रहेगा। आप चिंता मुक्त और आत्मविश्वास से भरे रहेंगे। संतान या परिवार के छोटे सदस्यों की उपलब्धियों पर आपको गर्व का अनुभव होगा। माता पिता की ओर से किसी दूर स्थान से कोई सकारात्मक समाचार प्राप्त हो सकता है। आज आपको हर काम में किसी न किसी से मदद मिलती जाएगी। आज आपकी बौद्धिक प्रखरता चरम पर रहेगी, जो आपको कई लाभ दिलाने वाली साबित होगी। घर गृहस्थी का भी बहुत सा काम आपको पूरा करना होगा। आज आप किसी घरेलू या पारिवारिक समस्या से परेशान रहेंगे और इसके कारण अपने प्रेमी या जीवन साथी के साथ आपके संबंध प्रभावित हो सकते हैं। जो भी मामला हो उसे बातचीत से सुलझा लें। अपनी संवेदनशीलता और भावनाओं को नियंत्रण में रखें। आज आपकी पैसों की स्थिति में थोड़ा उतार चढ़ाव रहेगा, व्यय ज्यादा होगा, पैसे खो सकते हैं। नौकरी में आज आपको अड़चनों का सामना करना पड़ सकता है, काम का बोझ ज्यादा रहेगा। आज आपका स्वास्थ्य थोड़ा कमजोर रहेगा, कंधों में, गर्दन में, पीठ में दर्द हो सकता है, मानसिक तनाव रहेगा। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन थोड़ा परेशानी देने वाला और नकारात्मक है। आज भाग्य का साथ कम ही मिलेगा, आपको अपनी मेहनत बूते ही सफलता मिलेगी। अपनी योग्यता के अनुसार समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। घर परिवार में मांगलिक कार्य हो सकता है। देनदारी कम होगी, समय पर कर्ज चुका पाएंगे, प्रसन्नता रहेगी, बाहरी सहयोग मिलेगा। रिश्तेदारों की तरफ से आपको कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। प्रॉपर्टी संबंधी मामलों में नुकसान उठाना पड़ सकता है। समय अनुकूल नहीं है, वाहन सतर्कता से चलाएं, दुर्घटना का शिकार हो सकते हैं। यात्रा में सफलता प्राप्त होगी। दोस्तों के साथ संबंधों में बेहतरी आएगी, मेहनत सफल रहेगी, डूबी हुई रकम प्राप्ति के योग बनते हैं। व्यावसायिक यात्रा मनोनुकूल रहेगी, आय में वृद्धि होगी। कार्यक्षेत्र में भी अधिकारी आपके काम को पहचान देंगे। आज के दिन बहुत पॉजिटिव भाव के साथ काम पर ध्यान देना होगा। यदि ऑफिस का कोई पेंडिंग कार्य रह गया है तो उसे निपटा लें। जो लोग व्यापार करते हैं उनको आज थोड़ा सा सजग रहने की जरूरत है, आर्थिक हानि हो सकती है। वर्किंग महिलाएं के लिए आज भागा दौड़ी वाला दिन रहेगा। अपनी सेहत को लेकर सजग रहना होगा। जिन लोगों को डायबिटीज है उनको अनुशासित आहार लेना चाहिए। मीठे के सेवन से बचें। अपने जीवन साथी के साथ आज तालमेल कुछ बिगड़ सकता है। अनावश्यक रूप से क्रोध करने से घर का वातावरण खराब हो सकते हैं, इसलिए विनम्रता के साथ आज रहना होगा। आज आप जिन लोगों से मिलेंगे उनके लिए आप एक प्रेरणा होंगे। आपकी फुर्तीली ऊर्जा और आपके चारों ओर प्रेम तथा सुंदरता उन्हें प्रोत्साहित करती है। आप किसी ज्ञानी डॉक्टर या उसी प्रकार के समान ज्ञानी व्यक्ति से मिलोगे जो आपको अपने भ्रामक दुनिया से बाहर आने में मदद करेंगे। यह आपको असली दुनिया से दूर ले जा रहा था। माओ को उनके सभी बच्चों की आवश्यकताओं पर ध्यान देना पड़ेगा। वे संभवत कुछ मानसिक सहायता से गुजर रहे हैं और उन्हें अपने माओ के स्नेह और प्रेम तथा सहायता की आवश्यकता होगी। आज किसी महत्वपूर्ण समस्या पर आपके प्रिय व्यक्ति द्वारा चर्चा होने की संभावना है।
चिंता का विषय होने पर अपना पूरा ध्यान और प्राथमिकता दें। आज आपकी मुलाकात ठीक उन लोगों से होगी जिनकी इस समय आपको बहुत जरूरत है। अगर आपके साथ या आपके परिवार में किसी के साथ स्वास्थ्य की कोई समस्या है तो आज आपकी मुलाकात सही विशेषज्ञ से हो जाएगी। अगर मामला कानून से जुड़ा है तो उसका भी सही जानकार आज आपको मिलेगा। आप इन चिकित्सा विशेषज्ञों या कानून के जानकारों से बात करने से जरा भी संकोच न करें। आज आपको कुछ उन अन्य मुद्दों के बारे में भी कुछ संकेत मिल सकता है जिसकी आपको आवश्यकता है या होने वाली है। आज आप काफी समय अपने प्रियजनों और परिवार के सदस्यों की चिंता और देखभाल में बिताएंगे। अपना भावनात्मक नियंत्रण बनाए रखें। सहकर्मियों और परिवार के सदस्यों की आपस में थोड़ी अनबन हो सकती है और आपको सुलह शांति करानी पड़ सकती है। आज आप अपनी वाणी पर सख्ती से नियंत्रण रखें। अनियंत्रित बातें करने पर आप कई तरह की समस्याओं में फंस जाएंगे। अचानक फायदा मिलने के योग हैं। पार्टनर भी आपकी मदद करेगा तो धन लाभ हो सकता है। पुराना कर्जा खत्म हो सकता है। फालतू खर्चों पर कंट्रोल हो सकता है। नए इनकम सोर्स मिलने के भी योग हैं। ऑफिस में नया काम या नई जिम्मेदारी मिल सकती है। आप कोई भी बात सावधानी से बोलें। सेहत को लेकर सावधान रहें। मौसमी बीमारियों से भी परेशानी हो सकती है। अच्छे कामों में आज हाफ बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे, जिससे समाज में आपकी छवि में सुधार होगा और लोगों की नज़र में आपकी इज्जत बढ़ेगी। यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो आज उन्हें आपसे कोई तोहफा मिल सकता है और आपको उनका साथ मिलेगा, क्योंकि वे आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने की कोशिश करेंगे। यदि आप शादीशुदा हैं तो संतान से अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे और वे आपके सुख को बढ़ाने वाली साबित होंगी। आपकी इनकम तो बढ़ेगी ही, इनकम को बढ़ाने वाले कुछ नए जरिए भी आपको आज मिल सकते हैं। जहां आप नौकरी करते हैं वहां पर कुछ लोगों की आपसी झड़प भी हो सकती है, इसलिए आपको थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए। आज आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। भाइयों से विवाद समाप्त होगा। नौकरी पेशा जातकों को कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी दी जा सकती है। परिवार के साथ मिष्टान भोजन का आनंद लेंगे, नए मित्र बनेंगे। पत्नी की सलाह व सहयोग प्राप्त होगा। ऑफिस के किसी काम में आ रही बाधाएं आज खत्म हो जाएंगी। प्रतिद्वंद्वी गतिविधि बढ़ेगी, किंतु वो आपका कुछ बिगड़ नहीं पाएंगे। करियर में बदलाव के अवसर अचानक सामने आ सकते हैं। meen rashi वालों, आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा। कोई काम पूरा होने में थोड़ी परेशानी आ सकती है। किसी अनुभवी की मदद आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। समाज के लोग आपके पक्ष में रहेंगे। दोस्तों का भी आपको भरपूर सहयोग मिलेगा। स्वास्थ्य के प्रति आपको थोड़ा जागरूक रहने की जरूरत है। साथ ही किसी भी तरह के पारिवारिक विवाद से आपको बचना चाहिए। अगर आप पार्टनरशिप में कोई कार्य कर रहे हैं तो आपको धैर्य बनाए रखना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने जाना meen rashi वालों का 28 और 29 फरवरी 2021 का दैनिक राशिफल। दोस्तों, वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और हमारे इस Astrology Aur Vastu Gyan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको मिल सके हर हमारी अगली वीडियो की जानकारी सबसे पहले। धन्यवाद।